नमस्कार दोस्तों, आपकी स्क्रीन में है एक क्वेश्चन जो कि NanoPtA से रिलेटेड है। हमको पहले आप क्वेश्चन सॉल्व करिए। अगर आप इसको पढ़े हुए हैं, NanoPtA करंट अफेयर का टॉपिक है ये, तो अगर आप इसको सॉल्व कर ले रहे हैं तो आप ये वीडियो स्किप करके कुछ और पढ़ाई कर सकते हैं। हम लोग इसमें आज पढ़ेंगे क्या, NanoPtA के बारे में। क्वेश्चन है, हाल ही में चर्चित NanoPtA, NanoPtA के अनुप्रयोग हो सकते हैं, मतलब NanoPtA के संभावित अनुप्रयोग क्या-क्या हो सकते हैं। पहला है जल प्रदूषण में कमी लाना, दूसरा है स्वास्थ्य देखभाल में, और तीसरा न्यूरोलॉजिकल और न्यूरोडिजेनरेटिव रोगों के नैदानिक उपकरण के रूप में। नैदानिक उपकरण का मतलब निदान करने का मतलब होता है डायग्नोस्टिक करना। डॉक्टर के पास जब डायग्नोस्टिक करवाने जाते हैं उसका मतलब है कि निदान करना, तो डायग्नोस्टिक मतलब निदान होता है। तो इन तीनों में से कौन से उपयुक्त में से कितने कथन सही हैं? केवल एक, केवल दो, उपरोक्त सभी और कोई भी नहीं। उपरोक्त सभी और कोई भी नहीं। तो इसमें से आपको बताना है कि NanoPtA के अनुप्रयोग कौन-कौन से हैं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, उपरोक्त सभी NanoPtA के उपयोग हैं। और एक चीज़ याद रखिएगा, जब UPSC का पीटी देने जाइए तो अगर नैनो टेक्नोलॉजी से कोई भी क्वेश्चन आता है और उसमें पूछ रहा है कि संभावित अनुप्रयोग, तो नैनो टेक्नोलॉजी एक ऐसा क्षेत्र हो जाता है कि उसमें संभावित मतलब हर चीज़ उससे बनाई जा सकती है, हर चीज़ उससे ठीक की जा सकती है नैनो टेक्नोलॉजी से। क्योंकि ये किस लेवल पे काम करता है, इसका साइज होता है कितना, एक से लेके सौ नैनोमीटर के तक इसका साइज में हम अध्ययन करते हैं नैनो टेक्नोलॉजी के अंतर्गत। तो ये बहुत छोटा साइज हो जाता है और एक रूल है प्रकृति का कि छो, जितनी छोटी चीज़ होगी वो सृजनात्मक ही होती है, उसमें डिस्ट्रक्टिव पावर बहुत ही कम होती है, सृजन का ही कार्य करती है। तो आइए हम देखते हैं NanoPtA इसके बारे में है क्या ये, इसका अनुप्रयोग तो अभी हम देख लिए, अब है क्या NanoPtA। NanoPtA ये आईआईएससी बेंगलुरु के द्वारा बनाया गया एक एंजाइम मिमेटिक है। एंजाइम मिमेटिक, मिमेटिक मतलब मिमेटिक आप इसको ऐसे समझ सकते हैं जैसे मिमिक्री लोग करते हैं, मिमिक्री करने का मतलब नकल करना, किसी की, किसी की नकल करना, तो वो लोग मिमिक्री करते हैं। तो वैज्ञानिकों ने, आईआईएससी के वैज्ञानिकों ने एंजाइम की नकल करके एक एंजाइम मिमेटिक बनाया। किसके द्वारा बनाया? प्लेटिनम के द्वारा ये एंजाइम बना हुआ है। क्या नाम है इसका एंजाइम का? NanoPtA, और इसको नैनोजाइम भी कहते हैं। ये एक एंजाइम की नकल करने वाला एक नैनो टेक्नोलॉजी द्वारा एक बनाया गया चीज़ है, तो इसे क्या कहते हैं? एंजाइम मिमेटिक, और इसका दूसरा नाम है एंजाइम नैनोजाइम भी इसको कहते हैं। और ये काम कैसे करता है, इसका यूज कैसे करने, जैसे हमने देखा कि जल प्रदूषण को कम करने में, तो कैसे कम कर देगा?
NanoPtA को जब हम NanoPtA यानी कि जो नैनो पार्टिकल है, ये प्लेटिनम के द्वारा बनाया गया जो नैनो पार्टिकल है NanoPtA या इसको नैनोजाइम भी कहते हैं। तो नैनोजाइम को जब हम जल प्रदूषक के संपर्क में लाएंगे, जैसे कोई भी पॉल्यूटेड जल है, कोई भी पॉल्यूटेड ये वाटर बॉडी है, इसमें पॉल्यूशन बहुत सारे कचरा हुआ है, मतलब रासायनिक कचरा इसमें भरा हुआ है, तो अब इसमें हम NanoPtA डाल दिए, NanoPtA इसमें हम डाल दिए, तो NanoPtA क्या करेगा, जब ये सूर्य के प्रकाश के संपर्क में आएगा तो उसका प्रदूषक का ऑक्सीकरण कर देगा, तो इसके द्वारा जल से प्रदूषक की मात्रा घट जाएगी, जल में प्रदूषक की मात्रा घट जाएगी और जल के पोल्यूशन की समस्या काफ़ी हद तक इसके द्वारा सॉल्व की जा सकती है। और इसका गुण क्या है, एक तो ये नैनो टेक्नोलॉजी में है, इसको पाउडर फॉर्म में बनाया साइंटिस्ट ने, इसको पाउडर फॉर्म में भी इसको बनाया जा सकता है। इसको पाउडर फॉर्म में बना के और किसी भी जल क्षेत्र में आप डाल देंगे तो यहाँ पे पोल्यूशन की समस्या को सॉल्व किया जा सकता है। और इसके ये जो तीन और चीज़ें दी गई हैं, स्वास्थ्य देखभाल में भी इसका उपयोग किया जा सकता है, ये भी उसका अनुप्रयोग है। और न्यूरोलॉजिकल और न्यूरो डिजेनरेटिव रोगों के नैदानिक उपचरण, नैदानिक उपकरण के रूप में भी इसका उपयोग किया जा सकता है। अब हम देखते हैं कि ये नैनोजाइम और रियल एंजाइम, ये दोनों में अंतर कैसे है, कैसे इसको डिफर करेंगे। तो जो रियल का एंजाइम होता है तो वो जीवों में प्राकृतिक रूप से पाया जाता है, जो कि प्रोटीन से मुख्य रूप से बना होता है। और एक को एंजाइम होता है, एक होता है को एंजाइम या सह एंजाइम। तो सह एंजाइम प्रोटीन से नहीं बना होता है, ये बना होता है विटामिन से। सह एंजाइम क्या करता है, सह एंजाइम एंजाइम को असिस्ट करने का काम करता है, तो वो विटामिन से बना होता है और को एंजाइम प्रोटीन से बना होता है। जबकि नैनोजाइम ये मानव द्वारा निर्मित है और ये धातु या धातु अन्य के किसी भी चीज़ों से बनाया जा सकता है जिसको नैनो टेक्नोलॉजी में यूज कर सकते हैं। लेकिन इस केस में जो हम पढ़ रहे हैं तो NanoPtA को किससे बनाया गया है, पीटीए डिनोट करता है प्लेटिनम को, तो ये प्लेटिनम के द्वारा बनाया गया है, मानव निर्मित है, कोई प्रोटीन से नहीं बना है ये नैनोजाइम। और, और क्या अंतर है एंजाइम के उपयोग, मतलब एंजाइम के निर्माण में, जैसे औद्योगिक के लिए तो हम एंजाइम बनाते हैं औद्योगिक औद्योगिक अनुप्रयोग के लिए, तो एंजाइम महंगा पड़ता है और ये इसकी जटिल प्रक्रिया, काफ़ी जटिल प्रक्रिया हो जाती है, क्योंकि एंजाइम जीवों से प्राप्त किया जाता है। जैसे कवक पे मुख्य रूप से हम निर्भर रहते हैं एंजाइम के लिए, कवकों पे निर्भर रहते हैं, तो ये महंगी और जटिल प्रक्रिया हो जाती है। लेकिन जब हम जो लेबोरेटरी में जब बनाते हैं तो इसका औद्योगिक उत्पादन सस्ता और आसान होता है। और एंजाइम में और एक समस्या क्या है कि इसको संग्रहण करने के लिए जो भी एंजाइम कवक वगैरह से प्राप्त किए हैं तो उसके लिए टेम्परेचर बहुत कम होने की आवश्यकता है, जीरो डिग्री या उससे भी कम होने की टेम्परेचर की आवश्यकता रहती है। कभी कभी तो 20 डिग्री सेंटीग्रेड से भी कम टेम्परेचर की आवश्यकता होती है, माइनस बीस डिग्री सेंटीग्रेड का टेम्परेचर की आवश्यकता कभी कभी होती है एंजाइम को संग्रह करने के लिए। लेकिन नैनोजाइम में ऐसी कोई बाध्यता नहीं है। एंजाइम को क्यों टेम्परेचर की कम, टेम्परेचर कम रखने की आवश्यकता क्यों होती है? क्योंकि एंजाइम में जब भी टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो एंजाइम नष्ट होने लग जाते हैं।
और कम टेम्परेचर में वो नष्ट नहीं होते, निष्क्रिय हो जाते हैं लेकिन नष्ट नहीं होते। जैसे ही फेवरेबल कंडीशन मिली तो फिर से सक्रिय हो जाते हैं। तो ये है नैनोजाइम और एंजाइम में बेसिक डिफरेंस। तो इसको ध्यान रखिएगा, NanoPtA इसके अनुप्रयोग पूछा जा सकता है, या भी ऐसा भी पूछा जा सकता है कि NanoPtA है क्या, NanoPtA कोई रोबोट है या कुछ भी बना के उसमें UPSC में बना सकता है। तो NanoPtA, NanoPtA के बारे में देखे रहिएगा। और ये NanoPtA की सेल्फ लाइफ भी होती है, इसकी सेल्फ लाइफ लगभग 75 दिन तक होती है। ये 75 दिन तक लास्ट कर सकते हैं NanoPtA। किस किस कंडीशन पे, at room temperature. Room temperature पे ये 75 दिन तक लास्ट कर सकते हैं। तो ये भी इसकी फेवरेबल कंडीशन बनाता है रियल एंजाइम से। तो ये रहा हमारा टॉपिक NanoPtA।